पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है, एस जो है इन सेंटर है ट्रायंगल पी क्यू आर का, और पी एस आर जो है एंगल, इसका वैल्यू दिया हुआ है 125 डिग्री, पी क्यू आर का मान बताना है। तो बिना पेन चलाए आपको क्या दिया था, देखिए यहां पर सबसे पहली बात आपको पी एस आर दे दिया इतना है और आपको पी क्यू आर निकालना कह रहा है। तो आपको क्या करना है, बस इसको देखना है कि इसमें आपने 90 डिग्री में कितना जोड़ा, आपने यहां पर 35 डिग्री जोड़ा। अब ये 35 डिग्री क्या है, 90 डिग्री प्लस एंगल क्यू का आधा, तभी तो आपका एंगल यहां पर पी एस आर निकलेगा, क्योंकि आपका पी एस आर जो है वो पी क्यू आर के आधे में जब 90 डिग्री जोड़ोगे तो आएगा, मतलब डायरेक्टली 35 डिग्री का दुगना जो है एंगल क्यू बनेगा और कहीं ना कहीं ये आपका 70 डिग्री उत्तर दे देगा। नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आप सभी का कंपटीशन Community के यूट्यूब चैनल में। मैं आज यहां पर एक छोटे से वीडियो के माध्यम से एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ ज्योमेट्री कवर करूंगा जो कि है इन सेंटर, और इससे बहुत ही दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, आप चाहे SSC का प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर रेलवेज का प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर स्टेट पीसीएस में या फिर किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें ज्योमेट्री आता है, तो ये वीडियो कहीं ना कहीं आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए, इन सेंटर यानी कि अंतः केंद्र का मतलब क्या होता है। इन सेंटर मतलब पहले तो आप समझिए कि अंतःवृत्त यानी कि इन सर्कल क्या होता है। एक किसी भी आकार के ट्रायंगल में, चाहे ट्रायंगल मोटा हो, छोटा हो, बड़ा हो, ठीक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर कोई भी ट्रायंगल है, हर ट्रायंगल के भीतर अंदर हम एक सर्कल हमेशा जरूर बना सकते हैं जो कि इसके तीनों भुजाओं को इस प्रकार टच करे। ठीक है, तीनों भुजाओं को टच करे, और ऐसा जो सर्कल जो तीनों भुजाओं को टच करके इस सर्कल, इस ट्रायंगल के अंदर परफेक्टली फिट हो जाता है, इसी को हम कहते हैं इन सर्कल यानी अंतःवृत्त। इस अंतःवृत्त वृत्त का जो बीच में सेंटर होता है, केंद्र होता है, उसी को हम क्या कहते हैं, तो उसी को हम कहते हैं इन सेंटर यानी कि अंतः केंद्र। यहां तक बात समझ में आ गई। अब देखिए, ये तो समझ में आ गया कि इन सेंटर होता क्या है, लेकिन इन सेंटर से जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज पढ़नी है वो मैं आपको अब बता देता हूं। सबसे पहली बात, इन सेंटर बना कैसे, तो इन सेंटर बनता है point of intersection of angle bisectors, यानी कि जितने भी आपके कोण हैं इन सभी कोण का समद्विभाजक जो होता है ये जहां पे जाकर मिलते हैं वहां पे आपका इन सेंटर यानी कि अंतः केंद्र होता है। तो पहला पॉइंट आप लोग लिखेंगे, इन सेंटर क्या होता है, point of intersection, point of intersection, ठीक है, किसका, तो एंगल बाइसेक्टर्स का, एंगल बाइसेक्टर्स का, एंगल बाइसेक्टर्स का, ठीक। एंगल बाइसेक्टर्स का मतलब क्या है, तो कोण समद्विभाजक, कोण, कोण समद्विभाजक, ठीक है, कोण समद्विभाजक।
ठीक है, तो सबसे पहली पॉइंट समझ में आ गई कि आ, ये बना तो कैसे बना, यानी कि अगर मैं यहां से ये एंगल ए है, ये एंगल बी है और ये एंगल सी है, इन तीनों का समद्विभाजक बनाओ, यानी कि एक ऐसा लाइन जो कि एंगल ए को, कोण ए को दो हिस्सों में बांटे, तो ये इसका समद्विभाजक हो जाएगा, यानी ये दोनों एंगल बराबर है। बी को मैं दो हिस्सों में बांटूं तो ये दो एंगल्स जो है ये इक्वल हो जाएंगे। सी को मैं दो हिस्सों में बांटूं तो कहीं ना कहीं ये वाला एक लाइन आएगा, ये भी इस तरीके से तीन जो एंगल है बाइसेक्ट हो जाएंगे, मतलब ये तीनों जहां पर जाके मिलते हैं उस पॉइंट को हम आई से रिप्रेजेंट करते हैं। अब ये जो पॉइंट आई है ये कहलाता है इन सेंटर। आई क्या कहलाता है भाई? ये कहलाता है इन सेंटर, यानी कि अंतः केंद्र। अभी तक तो आपको समझ में आ गया कि इन सेंटर क्या है। अब इन सेंटर की कुछ प्रॉपर्टीज जानने के पहले आपको यह समझना होगा अब इन रेडियस क्या है। इस वृत्त का जो रेडियस होता है, यानी कि इस, इस सर्कल का जो यहां पे त्रिज्या यानी कि रेडियस होता है, उसी को हम क्या कहेंगे? इन रेडियस। स्मॉल are से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। अब जैसे ही ये बिंदु बन गई, इस बिंदु से आपको क्या करना है, तो इस बिंदु से आपको लंब खींचना है, यानी कि परपेंडिकुलर खींचना है तीनों के तीनों साइड्स पर। तो जैसे मैं यहां से एक परपेंडिकुलर खींचूंगा, ये एक, यहां से एक दूसरा परपेंडिकुलर, यहां से एक तीसरा परपेंडिकुलर, तो I D, I E और I F, ठीक है। ये I D जो है ये बराबर हो जाता है आई ई के, और ये जो आई ई है बराबर हो जाता है I F के, ये बराबर हो जाता है स्मॉल are के, और इस स्मॉल are को हम क्या कहते हैं, तो इसी को हम कहते हैं in radius. In radius, in radius का मतलब क्या है? अंतः त्रिज्या। आप इसको क्या लिख सकते हैं? अंतः त्रिज्या, ठीक है, अंतः त्रिज्या, अंतः त्रिज्या, ठीक है। यहां तक बातें समझ में आ गई इन रेडियस क्या है। तो इस वृत्त का जो रेडियस यानी कि त्रिज्या है उसी को हम इन रेडियस यानी कि अंतः त्रिज्या कहते हैं। तो अब आपको मोटे तौर पे समझ में आ गया होगा इन सेंटर क्या है। अब यहां से दो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हमको पढ़ना है जिसके ऊपर बार-बार आपके एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। पहला जो है इस कोण से रिलेटेड, कोण से रिलेटेड सवाल आता है कि सपोज करिए ये एंगल आपसे निकालने को कहा जाए, एंगल बी आई सी, बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला, ये होता है 90 डिग्री प्लस ऊपर वाले एंगल का आधा जोड़ना। अगर आपसे पूछा जाए कि एंगल ए आई सी कितना है, यानी कि ए सी ने एंगल, अ, इन सेंटर पे कितना बनाया, तो 90 डिग्री प्लस आप कहोगे इस एंगल का आधा यानी एंगल बी का आधा। अगर आपसे पूछा जाए कि यहां पर ए आई बी एंगल कितना है, एंगल ए आई बी, तो आप क्या कहोगे, ए आई बी बराबर हो जाएगा 90 डिग्री प्लस एंगल तीसरा वाला एंगल सी का आधा, ये हो जाएगा आपका तीनों के तीनों एंगल से रिलेटेड, ठीक है। अब इसमें एक और सवाल बन सकता है, वो है आपका ट्रायंगल बराबर जो है, ट्रायंगल का एरिया जो होता है, यानी इस इस त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होता है वो होता है R into S, R into S, जिसमें एस क्या है तो एस है अर्ध परिमाप। अर्ध परिमाप कैसे निकलता है, A plus B plus C बटा दो। ए क्या है तो ए है इस भुजा की लंबाई, बी क्या है तो बी है इस भुजा की लंबाई, सी क्या है तो सी है इस भुजा की लंबाई। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई सभी को। चलिए अब इन कुछ फॉर्मूलेस को अच्छे से आप समझ लीजिए। पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहां से पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है, एस जो है इन सेंटर है ट्रायंगल पी क्यू आर का, और पी एस आर जो है एंगल, इसका वैल्यू दिया हुआ है 125 डिग्री, पी क्यू आर का मान बताना है। तो बिना पेन चलाए आपको क्या दिया था, देखिए यहां पर सबसे पहली बात आपको पी एस आर दे दिया इतना है, और आपको पी क्यू आर निकालना कह रहा है। तो आपको क्या करना है, बस इसको देखना है कि इसमें आपने 90 डिग्री में कितना जोड़ा, आपने यहां पर 35 डिग्री जोड़ा। अब ये 35 डिग्री क्या है, 90 डिग्री प्लस एंगल क्यू का आधा, तभी तो आपका एंगल यहां पर पी एस आर निकलेगा, क्योंकि आपका पी एस आर जो है वो पी क्यू आर के आधे में जब 90 डिग्री जोड़ोगे तो आएगा, मतलब डायरेक्टली 35 डिग्री का दुगना जो है एंगल क्यू बनेगा, और कहीं ना कहीं ये आपका 70 डिग्री उत्तर दे देगा। डायग्राम बनाना चाहते हैं तो डायग्राम भी बना सकते हैं, जैसे ये पी क्यू आर है, ठीक है, यहां पे कहीं ना कहीं एस आएगा इन सेंटर, तो इस एस का वैल्यू आपको दिया था, ये कितना था 125 डिग्री का, और आपसे पूछ रहा है भाई इसका वैल्यू क्या है, तो डायरेक्टली आप यही लिखेंगे ना 90 डिग्री प्लस इस एंगल का आधा, तो 90 डिग्री में कितना ज्यादा है, 35 डिग्री ज्यादा है, तो 35 ज्यादा है, तो डायरेक्टली 70 इसका उत्तर हो जाएगा। बार बार बहुत ही आसान सवाल है, लेकिन बार बार आपके एग्जाम में ये सवाल पूछा जाता है। एक और सवाल जो कि आपके एरिया से रिलेटेड हो सकता है, इस तरीके का पैटर्न आपके इस क्वेश्चन, अ, बन सकते हैं कि ट्रायंगल का जो एरिया होता है ये होता है भाई आर इंटू एस, यानी कि अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप गुणे, अ, त्रिज्या। तो यहां से आपका एरिया दिया था कि यहां पर 15 सें-, स्क्वायर सेंटीमीटर का किसी ट्रायंगल का एरिया है और यहां पर उसका त्रिज्या 3 सेंटीमीटर है, तो आपको बताना है इसका परिमाप क्या होगा। तो पहले तो अर्ध परिमाप निकाल सकते हैं, क्योंकि यहां पर 3 गुणे अर्ध परिमाप से आपका एरिया निकलता है, जिससे अर्ध परिमाप आपका 5 निकल जाएगा। और यदि अर्ध परिमाप 5 है तो पूर्ण परिमाप कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा, क्योंकि ये आधा परिमीटर है, पेरीमीटर का आधा है, तो पूरा पेरीमीटर क्या होगा, इसमें 2 गुना करना, जो कि कहीं ना कहीं बी हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे ही कुछ कॉन्सेप्ट और बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके के कॉन्सेप्ट और पूरा का पूरा सिलेबस जो आपको free of cost competition community के यूट्यूब में करवाया जा रहा है। अभी जुड़े, 8 दिसंबर 2021 से चालू है SSC CGL plus CHSL course, जिसमें कि आपको सारी बातें फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही है। इसमें प्रैक्टिस सेशंस भी हैं, जिसमें कि आपको हर एक टॉपिक का लास्ट में प्रैक्टिस सेशंस भी आएगा, प्रैक्टिस शीट्स आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है, 100 क्वेश्चंस पर वीक जिसमें कि आपका मैथ्स, English, रीजनिंग, जीएस सारे सब्जेक्ट्स कवर्ड है। तो इतनी अच्छी बात है और इतने अच्छे तरीके से आपको यहाँ पर प्रिपरेशन कराया जा रहा है। आपको इसका शॉर्ट नोट्स यानी कि लेक्चर का पीडीएफ प्रोवाइड कराया जा रहा है, आपको weekly basis पे 100 क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, लेक्चर के पीडीएफ, सारी चीज फ्री ऑफ कॉस्ट है Competition Community के वेबसाइट में। अभी ज्वाइन करें और फ्री ऑफ कॉस्ट इसका पूरा प्रिपरेशन करके अपने SSC CHSL और सीजीएल के प्रिपरेशन का जर्नी को स्टार्ट करिए हमारे साथ जुड़ के। Thank you so much.